Hi friends, welcome back to ministitch. Friends, आज हम ज़ीरो साइज़ की कैप वाली बेबी ड्रेस बनाएंगे, तो उसके लिए मेज़रमेंट ले लेते हैं। ये मैंने डबल कपड़ा लिया है, मेज़रमेंट यहाँ पे लिख दिया 12.5 बाय 11 इंच। 12.5 इसका लेंथ है और 11 विड्थ है। तो इसके बाद हम इसको फोर लेयर में फोल्ड करेंगे। उसके बाद में नेक, शोल्डर और आर्म होल का मेज़रमेंट लेकर के मार्किंग कर देंगे। ये यहाँ पे मैंने पूरा मेज़रमेंट लिख दिया है, तो आप यहाँ पे आराम से वीडियो को स्टॉप करके और देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो जो हमने मार्किंग किया था उसके ऊपर से इसको कट कर लेंगे। फ्रंट वाले हिस्से में नेक डीप बढ़ा देंगे, यहाँ पे टू इंच लेंगे, हल्का राउंड दे करके कट करेंगे और इसको बीच में से भी कट कर देंगे। फ्रंट वाले पार्ट को दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे सेंटर से कट करके। इसके बाद अब हम स्लीव्स की कटिंग कर रहे हैं, लेंथ टेन इंच। और इसके बाद हम लेंगे यहाँ पे जो आर्म होल साइड में होता है उसकी कटिंग करेंगे, मार्किंग करके कटिंग कर लेंगे। यहाँ से छोटा सा यहाँ पे कट लगा देंगे और सामने से जितना भी राउंड है उसके वन इंच एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन छोड़ करके कट कर लेंगे। अब फ्रंट वाले की कटिंग के लिए अलग से मार्किंग करेंगे और उसकी कटिंग मैं बाद में करूँगी। ये वाला हिस्सा हमने कैप के लिए लिया है। सबसे पहले हमने जो इसके ऊपर वाले टॉप की कटिंग किया है उसको शोल्डर से अटैच कर लेंगे। शोल्डर से अटैच करने के बाद जो राइट हैंड का हिस्सा है उसमें हम एक स्ट्रिप लेंगे, टू इंच का, डबल करेंगे उसको और राइट साइड में अटैच करना स्टार्ट करेंगे। नीचे तक अटैच कर देने के बाद इसको अंदर की साइड मोड़ करके हम सिलाई लगा देंगे। जैसे देख रहे हैं पूरा इसको अंदर की साइड मोड़ लिया है। अब जो लेफ्ट हैंड वाला हिस्सा है उसमें थ्री इंच विड्थ की स्ट्रिप लेंगे, उसको डबल सिंगल रखेंगे और इसको हम रॉन्ग साइड से अटैच करेंगे। ऊपर से पहले थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे स्ट्रिप को। ये अटैच हो जाने के बाद इसमें एक टॉप सिलाई लगा देंगे ताकि सिलाई अच्छे से बैठ जाए। उसके बाद इसको राइट साइड में मोड़ करके बाकी बची स्ट्रिप को और ऊपर से सिलाई लगा देंगे। कंप्लीट हो गया। अब स्लीव्स को अटैच कर देंगे।
स्लीव अटैच हो गई है, दोनों को कर लेंगे। फ्रंट वाले हिस्से को भी मोड़ करके सिलाई लगा देंगे। उसके बाद हम साइड वाला सिलाई लगाएंगे। फ्रेंड्स, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको बहुत अच्छी अच्छी नई नई वीडियोस देखने को मिलेंगी। अब जो ये नेक वाला हिस्सा है उसका राउंड हम नाप लेंगे। जो स्टेप हमने बाहर की साइड जोड़ा था उसको छोड़ करके, तो ये 11 आया है, प्लस टू इंच करके 13 इंच हम इसका जो कैप आएगी उसके नीचे वाले हिस्से की वो रखेंगे। इसका लेंथ लेंगे हम 8 इंच और राउंड जो हमने वहाँ पे निकाला था उसमें प्लस टू इंच करते हुए यहाँ पे इसका विड्थ वाला हिस्सा लेंगे। इसको सीधा कर लेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर की साइड में राउंड देंगे। और इसके बाद यहाँ पे 1.5 इंच पे मार्किंग करेंगे, छोटा सा कट लगाएंगे। कट लगाने के बाद जितने हिस्से में हमने कट लगाया है उसको अंदर की साइड फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। दोनों साइडों में हो गया है। अब यहाँ पर इसको 1.5 इंच तक हम अंदर की साइड मोड़ देंगे। ये डोरी डालने के काम आएगा, जो कैप है उसमें यहाँ पे हम डोरी डालेंगे। और ये राउंड दिया था वो वाला हिस्सा भी कट कर दिया है। यहाँ पे सिलाई लगाएंगे, नीचे तक ले आएंगे, सीधा कर लेंगे। अब इसको अटैच करना स्टार्ट करेंगे। जो चौड़े वाला पट्टी हमने लगाया था उस पट्टी को हम छोड़ देंगे और उसके बाद कैप को अटैच करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे कैप को भी हम अटैच कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें और नए नए वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन ऑन ज़रूर करें। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया है। नीचे की साइड में भी हम सिलाई लगा देंगे और उसके बाद यहाँ पे आप चाहें तो हुक लगाएं या फिर बटन लगाएं और यहाँ से हम डोरी डाल देंगे इसमें। तो फ्रेंड्स, ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो।